Four, three, two, one. हजारों होम बायर्स को बड़ी राहत देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को रियल एस्टेट विनियमन और विकास अधिनियम 2016 यानी रेरा के तहत आम्रपाली समूह के पंजीकरण को रद्द कर दिया है और national building construction corporation NBCC को ग्रेटर नोएडा और नोएडा में लंबित निर्माण परियोजनाओं को संभालने का निर्देश दिया है। जस्टिस अरुण मिश्रा और जस्टिस यू यू ललित की पीठ ने यह पाया है कि आम्रपाली समूह ने ग्रेटर नोएडा और नोएडा के अधिकारियों की मिलीभगत से होम बायर्स के पैसों के साथ फर्जीवाड़ा किया है। कोर्ट ने प्रवर्तन निदेशालय को आम्रपाली के निदेशकों और अधिकारियों के खिलाफ धन शोधन निवारण अधिनियम और विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम के तहत कार्रवाई शुरू करने और समय समय पर रिपोर्ट के साथ जाँच की प्रगति के साथ अदालत को सूचित करने का निर्देश दिया है। पीठ ने कहा कि एनबीसीसी रुकी हुई आम्रपाली परियोजनाओं को पूरा करेगी, जिसका उसे आठ प्रतिशत कमीशन मिलेगा। होम बायर्स को शेष राशि विशेष खाते में जमा करनी होगी। कोर्ट ने यह कहते हुए होम बायर्स के हितों की रक्षा की है कि बैंकों और वित्तीय संस्थानों को परियोजना संपत्तियों के अलावा आम्रपाली की बाकी संपत्ति से अपना बकाया वसूलना होगा। वरिष्ठ वकील आर वेंकट रमनी को परियोजना संपत्तियों के संबंध में अदालत रिसीवर नियुक्त किया गया है। वहीं ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी ने यह बताया था कि आम्रपाली ग्रुप के अधिकार क्षेत्र में पाँच परियोजनाएँ थीं। इसमें से चार खाली जमीन और बिना किसी निर्माण के थी। बकाया 3400 करोड़ रुपए में से प्राधिकरण को आम्रपाली समूह से केवल तीन करोड़ रुपए मिले थे। दरअसल होम बायर्स ने आम्रपाली समूह की परियोजनाओं में बुक किए गए लगभग बयालीस हजार फ्लैटों पर कब्जे के लिए कई याचिकाएँ दायर की हैं। नोएडा और ग्रेटर नोएडा के अधिकारियों द्वारा दलीलें दिए जाने के बाद की परियोजनाओं को पूरा करने के लिए उनके पास विशेषज्ञता और संसाधनों की कमी है। अदालत ने इस मामले में 10 मई को फैसला सुरक्षित रख लिया था।
उन्होंने अदालत द्वारा गठित उच्च स्तरीय कमेटी की देखरेख में एक प्रतिष्ठित बिल्डर को परियोजना सौंपने के लिए अदालत से अनुरोध किया था। पिछले मार्च में अदालत ने दिल्ली पुलिस को आम्रपाली समूह के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक अनिल शर्मा और दो निदेशकों शिवप्रिया और अजय कुमार को गिरफ्तार करने की अनुमति दी थी। शर्मा, प्रिया और कुमार पिछले अक्टूबर से उत्तर प्रदेश पुलिस की हिरासत में थे और शीर्ष अदालत के निर्देश पर नोएडा के एक होटल में रखे गए थे। उन पर कंपनी और उसके निदेशकों द्वारा वित्तीय लेन देन की जांच करने वाले फॉरेंसिक ऑडिटर्स के साथ सहयोग नहीं करने का आरोप लगाया गया था। इसलिए अदालत ने उन्हें कंपनी के खिलाफ जांच पूरी होने तक एक होटल में पुलिस निगरानी में रखने का निर्देश दिया था। देश भर में बिल्डरों पर सुप्रीम कोर्ट का शिकंजा कसने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र और राज्य सरकारों को देश भर के लंबित प्रोजेक्ट की जानकारी लेने के आदेश दिए हैं और दोषी बिल्डरों के खिलाफ कार्रवाई करने को कहा है।